आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में और आज मैं आगया हूँ लैमिंग्टन रोड जो कि मुंबई में है क्योंकि मुझे गेमिंग PC बिल्ड करना है यह एक wholesale market है तो हमें यहाँ पर Amazon से भी सस्ते में PC पार्ट्स मिल जाएंगे और में यहाँ पर सुबह सुबह आ गया हूँ दोस्तो अभी सुबह के करीब 10 बज़े है और यह market अभी तक open नहीं हुआ है यहाँ पर shops 10.30 बज़े से लेकिए 11.00 बज़े तक open होते है तो दीरे दीरे सारे shops अभी open हो रहे है और यह देखिए यहाँ पर मिल रहे है mouse pad और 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 भी दूसरे कई सारे accessories मेने यहाँ पर मुझे मेरे PC में क्या-क्या components चाहिए वो एक paper पर लिक लिया है तो मैं shops में जाके उनका quotation निकालूंगा और जिनके Google पर अच्छे reviews है बस वही पर जाऊंगा क्योंकि मैं चाहता हूँ मुझे एक genuine product मिले ना कि मेरे साथ कोई scam होए आपर यहाँ पर पहला जो shop चुना है वो है Prime ABGB यह Lamington Road का सबसे जादा trusted shop है और यहाँ पर genuine product मिलने की 100% guarantee होती है दोस्तों और इनके Google पर भी बहुती अच्छे reviews है और Lamington Road का यह जो market है उसके शुरुवात में ही आपको Prime ABGB का store दिखाई देगा तो चलो चलते हैं अंदर और देख लेते हैं अपने PC का quotation इनका shop first floor पर है तो चलो चलते हैं उपर और यह देखिए यह Prime ABGB का store काफी बढ़िया लग रहा है यह store तो चलो चलते हैं Prime ABGB में दोस्तों मैंने PC के components इस paper पर लिखा था वो इनको दे दिया है तो यह हमें quotation लिख के दे रहे हैं कि हमारे PC का कितना budget होगा यह देखिए दोस्तों यह मेरे PC के components जिनका मैं quotation निकाल रहा हूँ आप वीडियो को pause करके देख सकते हैं और देखते हैं Prime ABGB के पास यह सारे components अवेलेबल है या नहीं यह देखिए दोस्तों अपने PC का quotation आ गया है और इनोंने मुझे कोई letterhead पर यह नहीं दिया है जो मैंने paper पर लिखके इनको components दिये हैं उसी पर इनोंने price लिख दी हैं और मैंने इस पर मेरे दोनों favorite graphics card की price भी लिखवा ली है जो की है AMD RX 6700 XT और NVIDIA 3060 Ti तो RX 6700 XT के साथ हमारे PC के price हो जाती है 84,200 और 3060 Ti के साथ हमारे PC के price हो जाती है 86,200 जहाँ पर Prime ABGB के पास मुझे जो जो components चाहिए वो सारे components available है और इनोंने जो quotation मुझे लिखके दिया है वो इनकी final price है अगर आपको लैमिंग्टन रोड पे PC बील्ड करने से डर लग रहा है कि आपके साथ कोई scam न हो जाए तो इस shop में आप ज़रूर आ सकते हो या आपको 100% genuine ही product देंगे ये shop सुबे 10 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक चालू रहता है और Sunday ये close रहता है दोस्तों अब हम same components की list लेके जाएंगे अगले PC स्टोर में जो की है infinity gadgets तो चलो चलते हैं ये देखिए दोस्तों ये है infinity gadgets का store इनको भी अभी हम same components की list देंगे और देखते हैं अपने PC का बजट क्या आता है तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर इन्होंने quotation बनाना शुरू कर दिया है यहाँ पर इनके shop के timing को देखें तो ये सुबह 10.30 बजे से चालू हो जाता है और रात के 8 बजे तक ये store चालू रहता है और ये store हफते के 7 दिन चालू रहता है तो ये देखिए दोस्तों इन्होंने quotation लिखा के दे दिया है और यहाँ पर इनके final price आ रही है 88,100 जो की Prime ABGB से भी जादा है यहाँ पर इन्होंने RX 67,000 XT की price 39,500 रुपेज लिखी है और यही नीचे के तरफ RTX 3060 Ti की भी price लिखी हुए है जो कि 39,000 है यहाँ पर 3060 Ti RX 6700 XT से स सबस्ता है पता नहीं केस है इन्होंने अपने graphics card की prices update नहीं कराई है मुझे इन दोनों भी graphics card की prices ज्यादा लगी इसलिए इनकी overall price ज्यादा आ रही है तो चलिए अब हम बढ़ते अपने अगले computer shop के और जो है Metaverse info तो चलिए यहाँ पर भी देख लेते अपने PC का क्या quotation आत कोटेशन निकाल रहा है इनका shop सुबह 11 बज़े से शाम के 8 बज़े तक खुला रहता है और यह shop Sunday के देन close रहता है और इनके shop के Google पर काफी अच्छे reviews है तो यह देखिए दोस्तों Metaverse info का कोटेशन आ गया है और इनकी final prize होती है 83,350 inclusive JST दोस्तों आज के वीडियो में मैंने जितने भी कोटेशन दिखाया है वो सारे inclusive JST है आप यहाँ पर कभी PC बिल्ड करने आए इनसे कभी भी inclusive JST ही कोटेशन मैंगी है और राइट दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे आगले PC स्टोर पर जो है Phoenix Technology NX तो चलिए चलते हैं अंदर और यहाँ पर मैंने PC components की list दे दी है और इनोंने कोटेशन बनाना शुरू कर दिया दोस्तों इनके shop timings की बात करें तो यह सुबह साड़े 10 बजे से लेके रात के 9 बजे तक चालू रहता है और संडे को यह shop बन रहता है और यहाँ पर most of सारे latest PC components अवेलेबल है और यह देखिए दोस्तों PC का कोटेशन आ चुका है और हमारे PC components की total price है 79,400 और मैंने इन से confirm भी किया कि यह price inclusive GST है या नहीं तो यह दोस्तों यह price inclusive GST है यह Lamington Road पर हमारा आप तक का सबसे cheapest PC quotation है और यहाँ पर RX 6700 XT की price देखिए जो सिर्फ 31,500 रुपीज है दोस्तों मैंने यह आप पर 4 शॉप्स के PC quotations ले लिये हैं और अभी इन 4 PC quotations को एक साथ compare करके देखते हैं अब पर्टिकुलर पार्ट्स की कौन से शॉप में value जादा अच्छी मिली है तो यह देखिए मैंने इस तरह का एक चार्ट बना है इस पर store wise सारे components की price mentioned है आपको जो price green color में दिख रही है वो lowest price है और जो price red color में दिख रही है वो highest price है उस component की और जो price highest और lowest के middle में है उनका color orange में है तो यहाँ पर सबसे पहले cabinet की price देख लेते हैं जो कि है Antec NX 410 इसकी सबसे cheapest price मुझे Metaverse Info में मिली जो है 4200 और उसके बाद है Phoenix Technology NX जहाँ इसकी price बस 50 रुपे एक्स्ट्रा थी यहाँ पर prime ABGB और infinity gadget में इस cabinet की price 4500 रुपे थी और अब देख लेते हैं CPU के prices जो कि है Intel Core i5-12400F इस CPU की सबसे cheapest price Metaverse Info और Phoenix Technology में मिली जो कि है 14750 रुपे और 14950 रुपे और यहाँ पर सबसे costly यह 15200 में infinite gadgets में था तो यहाँ पर 400-400 रुपे का difference है CPU के prices में अगला component है motherboard जो है Asus Prime B660M AD4 इसकी सबसे cheapest price मुझे Metaverse Info में मिली जो है 11700 रुपे और यह सबसे costly infinite gadgets में मिला जो है 12000 रुपे तो यहाँ पर 300 रुपे का price difference है और अगला component है RAM जो है Corsair Vengeance LPX 36MHz जहाँ पर हम use करेंगे 8GB के 2 RAM इनकी सबसे cheapest price मुझे है फिर से Metaverse Info में ही मिली जो है 5100 और यह सबसे costly Prime ABGB में थी जो कि है 5400 इन amounts को आप divided by 2 कर लेना तो आपको per RAM stick इनकी price मिल जाएगी और अब बढ़ते next component की ओर जो है XPG Chemics S5 यह M.2 SSD है 1TB Storage के साथ और इसकी cheapest price मुझे फिर से Metaverse Info में ही मिली जो है 5450 रुपे और उससे ज़्यादा costly यह Prime ABGB और Infinity Gadgets में थी जो है 5800 रुपे जहाँ पर 3500 रुपे का price difference है और अगला component है Power Supply जो है Cooler Master का 550 Bronze इसके price सब जगे similar थी लेकिन फिर भी यहाँ पर Infinity Gadgets में यह 100 रुपे बहिंगा था और next component है CPU Air Cooler जो है Deep Cool का AK400 लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह Prime ABGB में अवेलेबल नहीं था और Metaverse Info में यह cooler अवेलेबल नहीं था तो इसकी जगह में ने Cooler Master Hyper 212 का price लिखवा लिया जहाँ पर CPU cooler के price में ज़्यादा difference नहीं है बस 50 या फिर 100 रुपे का difference है और अब बढ़ते हमारे PC के सबसे important component के और जो है इसका graphics card RX 6700 XT जो कि अलग-अलग shop में अलग-अलग brand का offer हो रहा था इन graphics card के brand name आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर infinity gadget के पास Asus branded RX 6700 XT अवेलेबल था लेकिन इसकी cost कुछ जादा ही थी 39,500 और यहाँ पर सबसे best price Phoenix Technology के पास था जो है 31,500 यह इस graphics card के लिए बहुत ही अच्छी price है दोस्तों और यहाँ पर total price quotation देखे तो आप है cheapest price provide किया है Phoenix Technology NX ने जो है 79,400 और उसके बाद Metaverse Info जो है 83,350 और उसके बाद है Prime ABGB जिनका overall PC का cost है 84,200 और यहाँ पर सबसे costly PC का quotation दिया है Infinity Gadgets ने जो है 88,600 तो यहाँ पर winner है Phoenix Technology NX लेकिन अगर graphics card को छोड़े तो बागे के components की price हमें Metaverse Info में सबसे cheapest मिली तो आप Lamington Road पर Phoenix Technology NX और Metaverse Info इन दो computer shops को consider कर सकते हैं अगर आपको cheapest पर आपका PC बिल्ड करना है तो आज तो मैंने quotation ले लिए है इनसे और कल मैं आपर अगले वीडियो में आपको जरूर दिखाऊंगा कि मेरे इन 4 shops में से किस shop को चुना है अपना PC बिल्ड करने के लिए तो अगले वीडियो में आप से फीर मिलूंगा दोस्तों तब तक के लिए बाए